नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है techmoodly चैनल पे। और आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं top main use of information in business. Business के अंदर जो information का यूज़ है वो मेनली कैसे होता है और business कैसे information को अपने फ़ायदे के लिए या अपने बेनिफिट के लिए यूज़ करती है, ये हम इस वीडियो में देखने वाले हैं। तो बिना देर किए शुरू करते हैं। जनरली information का यूज़ business के अंदर होता है इन्फॉर्म्ड डिसीजन को लेने के लिए, प्रोडक्ट development के लिए, data को Store एंड analyze करने के लिए और business processes में असिस्टेंस के लिए भी हम information का यूज़ करते हैं। एक एक करके हम समझते हैं कि ये सब होते क्या हैं। मेक इन्फॉर्म्ड डिसीजन, ये पहला यूज़ है information का business के अंदर। देखिए, business हमेशा information को कलेक्ट करता है, एनालाइज करता है ताकि इन्फॉर्म्ड डिसीजन ले सके वो, यानी कि जो डिसीजन ले वो उसके लिए सही साबित हो। फॉर एग्जांपल, अगर कोई कंपनी अपना sales बढ़ाना चाहती है तो वो एक मार्केट रिसर्च कंडक्ट कर सकती है जिससे वो इंडस्ट्री के ट्रेंड और जो भी अभी नया चल रहा है उसको वो एनालाइज कर सके और उसके कंपेटिटर्स क्या कर रहे हैं, उस ट्रेंड को कैसे वो फिलअप कर रहे हैं, ये सब चीज़ें वो देख सके। अब ये रिसर्च करने से क्या होगा और इस रिसर्च पे एनालिसिस करने से क्या होगा कि ये information उस business को बताएगा कि उनको क्या डिसीजन लेना चाहिए और कौन सा डिसीजन उनको बहुत ही अच्छा बेनिफिट दिलवा सकता है। तो कभी भी इन्फॉर्म्ड डिसीजन के लिए आपको data की ज़रूरत पड़ती है और data in the sense कि information की ज़रूरत पड़ती है। data से ही information बनता है और उस information से आपको पता चलता है कि वहाँ रिस्क लिया जा सकता है या नहीं, क्योंकि कोई भी कंपनी किसी प्रोडक्ट के लिए या कोई प्रोडक्ट किसी टारगेट ऑडियंस में बेचने के लिए बहुत ही ज़्यादा इन्वेस्ट करती है और वो इन्वेस्टमेंट ख़राब ना हो जाए, इसलिए ये रिसर्च और ये डिसीजंस काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। उसके बाद बात करते हैं प्रोडक्ट development के लिए। तो जब भी कंपनी कोई नया प्रोडक्ट रिलीज़ करती है तो वो एक प्रोडक्ट रिसर्च करते हैं सबसे पहले, और ये उनको मदद करता है ये जानने में कि वो प्रोडक्ट कौन से कस्टमर के लिए है और वो कस्टमर उसमें इंटरेस्टेड है या नहीं। इन-, मान लीजिए कि आप प्रोडक्ट बना दीजिएगा, लेकिन प्रोडक्ट कोई ख़रीदने वाला भी तो चाहिए। तो कोई भी कंपनी अगर प्रोडक्ट बना रही है तो उसको development टेस्ट लेना पड़ता है कि कस्टमर बाय करना भी चाहते हैं या नहीं, वो उसमें इंटरेस्टेड होंगे कि नहीं होंगे। सो प्रोडक्ट development में भी बहुत सारे फेजेस होते हैं, like concept testing, focus group, product test, price test, product demo, product service. अब ये क्या होता है कि कॉन्सेप्ट टेस्टिंग, यानी कि जब आपके पास प्रोजेक्ट का आइडिया होता है तो ग्रुप ऑफ पीपल से आप उसका ओपिनियन लेते हैं कि ये प्रोडक्ट काम करेगा कि नहीं, उनको इस चीज़ की कमी महसूस होती है कि नहीं। क्योंकि हम हमेशा सुनते हैं कि जब किसी का नीड होता है और वो प्रॉब्लम गैप होता है, यानी कि वो प्रॉब्लम तो एग्जिस्ट करता है पर सॉल्यूशन नहीं एग्जिस्ट करता, तो वहीं पे कोई प्रोडक्ट बनता है और वही प्रोडक्ट फिर से business हो जाता है, राइट। तो कोई भी business का प्रोडक्ट है वो कहीं ना किसी नीड को फुलफिल करता है, राइट। तो जब भी आपके पास कोई प्रोडक्ट का कॉन्सेप्ट है, आप अपने कस्टमर से यही पूछते हैं कि उनको इसकी नीड पड़ती है कि नहीं और उनका क्या ओपिनियन है, राइट। और ये सब जानने से आपको इस बात की गारंटी मिल जाती है कि आपका जो प्रोडक्ट बनने वाला है वो काम करेगा। उसके बाद आता है focus group. Focus group similar concept testing की तरह ही होता है, लेकिन इसमें क्या होता है कि कंपनीज कुछ ग्रुप्स या कुछ पीपल को होस्ट करती है और वो उनसे पूछती है कि वो उस प्रोडक्ट के बारे में क्या सोचते हैं रिलीज़ करने से पहले, ठीक है। तो यहाँ डिफरेंस क्या होता है कि कंपनी ने यहाँ पे प्रोडक्ट तो बना लिया है, तो वो उस फोकस ग्रुप ऑफ पीपल को देती है और यूज़ करने के लिए देती है और उनसे उनका इन्फॉर्म्ड रिव्यू पूछती है, उनका मतलब पूरा कंप्लीट रिव्यू लेती है और फिर उस पर विचार करती है। प्रोडक्ट टेस्ट, कंपनीज कोई भी प्रोडक्ट को रिलीज़ करने से पहले खुद के लिए भी उसको टेस्ट करती है और उसके बाद उसको रिलीज़ करती है, ताकि उसको ये पता चले कि उसने जो प्रोडक्ट बनाया है वो सही बना है या नहीं बना है और वो सेफ़ है यूज़ करने में, इफ़ेक्टिव है कि नहीं है। उसके बाद आता है प्राइस टेस्टिंग। कोई भी प्रोडक्ट का एक प्राइस होता है क्योंकि कस्टमर पे करता है, राइट। तो वो प्राइस कितना कम्पिटिटिव है, कितना फेयर है मार्केट के अंदर, इसकी भी एक टेस्टिंग होती है। और इसमें डेटा कलेक्ट किया जाता है अलग-अलग कंपेटिटर्स का, अगर प्रोडक्ट ऑलरेडी अलग-अलग कंपनीज में बन रही हैं तो, और अगर आपका प्रोडक्ट यूनिक है तो वहाँ आपको एडवांटेज मिल जाता है, लेकिन फिर भी एक फेयर प्राइस ही आप सेट कर सकते हैं अपने प्रोडक्ट के लिए। उसके बाद है प्रोडक्ट डेमो। ऑफकोर्स जब आपके ये चारों टेस्ट कंप्लीट होते हैं तो आप प्रोडक्ट को कुछ customers को देते हैं, उनको डेमो करने के लिए बोलते हैं। जब वो डेमो करते हैं उनको अच्छा लगता है तो ऑफकोर्स वो रिकमेंड करते हैं और इस तरह से आपकी नेटवर्क बिल्ड होती है और आपकी marketing होती है। उसके बाद होता है प्रोडक्ट सर्वे। बहुत सारे लोग प्रोडक्ट यूज़ कर रहे हैं तो फिर वो उसका फीडबैक देते हैं और इस तरह से आप उस फीडबैक को कलेक्ट करते हैं। तो information इन सारे स्टेप्स के लिए भी ज़रूरी है और ये सारे स्टेप्स इसलिए परफॉर्म किए जाते हैं कि उनको उस प्रोडक्ट के बारे में ज़्यादा से ज़्यादा information मिले। उसके बाद बात करते हैं store and analyse data. अब बहुत सारी कंपनीज अपने कस्टमर के data को कलेक्ट करती हैं, Store करके रखती हैं, अपने ऑडियंस को समझना चाहती हैं और ये उनको मदद करता है, यानी कि ये जो information होता है कस्टमर के बारे में वो बिजनेसेस को इस बात को समझने में मदद करता है कि उनको अपने marketing के लिए जो टारगेट कस्टमर है वो किस रीजन में मिलेंगे, किस एरिया में मिलेंगे, राइट। तो अगर आपका पर्सनल data किसी कंपनी के पास है तो उस कंपनी को ये समझने में आसान होगा कि आप किन चीज़ों में ज़्यादा इंटरेस्टेड हैं, राइट, और उसके कौन से प्रोडक्ट के लिए आप एक लॉयल कस्टमर हो सकते हैं। इस तरह से कंपनीज अपने sales और प्रॉफिट को इंक्रीज़ करती हैं। इसमें आपका personal data, engagement data, attitudinal data, behavioural data, ये सारी data आते हैं। अब ये क्या होता है? तो पर्सनल data में आपका जो भी कॉन्टैक्ट information है, आपका नेम है, आपका एड्रेस है, ये सारी चीज़ें आती हैं। एंगेजमेंट data में ये आता है कि आपने उस वेबसाइट या उस कंपनी के प्रोडक्ट को कैसे परचेज़ किया, कैसे इंटरेक्ट किया, कैसे उसके बारे में सुना। हो सकता है आप डायरेक्ट वेबसाइट पे गए हो, हो सकता है आप उसके एप्लीकेशन पे गए हो, या सोशल मीडिया अकाउंट से कहीं से पता चला हो, या ईमेल से या टेक्स्ट मैसेज से, कहीं से आप एंगेज कर रहे हैं जब उस कंपनी के साथ, उसका डेटा भी उनके लिए इम्पोर्टेंट होता है। एटीट्यूडनल डेटा का मतलब होता है दिस इज़ डेटा कि कस्टमर कितना सेटिस्फाइड है उस कंपनी के साथ परचेज करके, और वो कितनी बार उस कंपनी से चीज़ों को खरीदता है, इसी को एटीट्यूडनल डेटा बोलते हैं। बिहेवियरल डेटा, इसमें क्या होता है कि जो भी ट्रांजेक्शनल डेटा होता है, लाइक कस्टमर परचेज करता है, कितनी बार परचेज करता है, क्या हिस्ट्री रही है उसकी परचेज करने की, वो कहाँ क्लिक करता है, किस टाइप ऑफ कैटेगरीज का प्रोडक्ट सेलेक्ट करता है शॉपिंग के दौरान, इन सब चीज़ों को बिहेवियरल डेटा बोला जाता है। तो इन सारे डेटा से कंपनीज को फ़ायदा होता है उनको अपने सेल्स को बढ़ाने में। आपके डेटा को वो ट्रैक करती है, एनालाइज करती है और फिर आपके लिए जो भी प्रोडक्ट उनका अच्छा है, मैच करता है, वो आपको रिकमेंड करते हैं। उसके बाद बात करते हैं असिस्ट विथ business प्रोसेस। इसका मतलब क्या है? तो Information का यूज़ करके business अपने business प्रोसेसेस को बेहतर बनाती हैं, राइट। अब business के अंदर, कंपनीज के अंदर बहुत सारे प्रोसेसेस होते हैं। उन प्रोसेसेस का फीडबैक मिलता है, कभी कस्टमर से मिलता है, कभी एम्प्लॉय से मिलता है, कभी और भी लोगों से मिलता है, सप्लायर से मिल जाता है। इस तरह से वो अपने प्रोसेसेस को स्ट्रीमलाइन करती है। हर चीज़ के लिए उनके पास एक प्री डिफाइंड प्रोसेस होता है और उसको स्ट्रीमलाइन किया जाता है, समय समय पे इम्प्रूव किया जाता है। और इन्हीं सब चीज़ों की वजह से कोई भी कंपनी अपने कुछ business टास्क जो कि बहुत कॉमन है उनको ऑटोमेट कर पाती है, राइट, ताकि मैनेजमेंट टीम जो है वो मोर चैलेंजिंग टास्क पे फोकस कर पाए। तो आई होप कि आपको समझ आया होगा कि Information का जो यूज़ है बिजनेसेस के लिए वो कितना इंपॉर्टेंट है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।